जय हिंद दोस्तों, welcome T9schools। दोस्तों इस बार जो G7 SUMMIT हुआ उसमें बहुत सारी ऐसी चीज़ें हुई जिन्होंने एक गहरा प्रभाव इंटरनेशनली डाला और साथ ही दोस्तों यहाँ पर कुछ देश तो बेहद नाराज हो गए। साथ ही दोस्तों बहुत सारे लोग ये मान रहे हैं अब कि प्रधानमंत्री मोदी को भी G7 SUMMIT में नहीं जाना चाहिए था, जिन्हें एक गेस्ट के रूप में G7 SUMMIT में बुलाया गया था, स्पेशल गेस्ट के रूप में। तो दोस्तों चलिए यहीं पर बात करते हैं इस बारे में कि क्या प्रधानमंत्री मोदी को वास्तव में G7 SUMMIT में नहीं जाना चाहिए था या फिर दोस्तों वो जो G7 SUMMIT में गए उनका वो डिसीजन करेक्ट था। और दोस्तों इसके साथ साथ G7 SUMMIT में ऐसी कौन-कौन सी चीज़ें हुई जिनका इंटरनेशनल लेवल पर भयानक निराशा इस बार देखने को मिली और बड़ी अजीब सी चीज़ें हुई G7 SUMMIT में जो कि नहीं होनी चाहिए थी। और साथ ही दोस्तों कौन से देश यहाँ पर भारी मात्रा में नाराज हो गए, यानी एक तरह से भारी भरकम नाराज हो गए, इसी के बारे में यहाँ पर बात करेंगे। लेकिन दोस्तों आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आप डेली बेसिस का हज़ार से दस हज़ार रुपये अर्न करना चाहते हैं, वो भी एक भी रुपया बिना इन्वेस्टमेंट किए, यानी बिल्कुल फ्री में 10 से 20 मिनट डेली बेसिस पर काम करके, तो इस वीडियो डिस्क्रिप्शन में जो सबसे पहला लिंक है उस पर क्लिक करके साइन अप करें और KYC कंप्लीट कर लें। बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है, लिमिटेड टाइम अपॉर्चुनिटी है, इस अपॉर्चुनिटी का लाभ जरूर उठाएं। अब दोस्तों जैसा कि मैंने आपको बताया कि G7 SUMMIT इस बार इटली में हुआ और प्रधानमंत्री मोदी का कुछ इस तरह से यहाँ पर स्वागत किया गया, यानी नमस्ते के रूप में। और दोस्तों एक बड़ी बात यह हुई कि केवल प्रधानमंत्री मोदी का ही नमस्ते के साथ वेलकम नहीं हुआ, बल्कि बाकी के जो इंटरनेशनल लीडर्स थे, इटली के लीडर्स ने उनका भी हाथ जोड़कर नमस्ते के रूप में ही स्वागत किया, जिसकी वजह से ऐसा देखने को मिला कि नमस्ते का जो यूज है वो इंटरनेशनली भारी मात्रा में बढ़ रहा है। और दोस्तों इससे कहीं ना कहीं INDIA को एक बड़ा बेनिफिट या INDIA की जो कल्चर है उसे एक बड़ा बेनिफिट देखने को यहाँ पर मिल सकता है। अब दोस्तों आप सोच रहे होंगे कि दोस्तों इस तरह की वीडियोस तो इंटरनेशनल लेवल पर बहुत ज़्यादा वायरल हो जानी चाहिए। जी हाँ, ये वायरल जरूर हुई है, लेकिन दोस्तों इसके अलावा और भी ज़्यादा जो वायरल हुआ है इस बार वो कुछ ऐसा है जो किसी ने कल्पना भी नहीं करी थी। वो क्या है इसके बारे में बात कर लेते हैं। दोस्तों एक 30 सेकंड का वीडियो इंटरनेट पर G7 SUMMIT को लेकर काफ़ी ज़्यादा वायरल हो रहा है। ये वायरल है अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडन को लेकर, क्योंकि दोस्तों जब अ, G7 SUMMIT के स्टार्टिंग में इटली ने एक पैरासूट एक्टिविटीज़ कराई थी और वहाँ पर सारे के सारे लीडर्स को बुलाया गया था उनका वार्म वेलकम करने के लिए, उनके उन्हें वहाँ की कल्चर, उन्हें वहाँ की स्ट्रेंथ दिखाने के लिए। और दोस्तों जब ये पैरासूट तो सारे के सारे लीडर्स का फोकस वहीं पर था कि वो कैसे इस पर काम कर रही है, वहाँ की जो आर्मी है वो कैसे इस पर काम कर रही है। लेकिन दोस्तों जो बाइडन कहीं और ही देख रहे थे, जिसके बाद इटली के लीडर को उन्हें पकड़ कर लाना पड़ा वहाँ पर कि चलिए इसे देख लीजिएगा। उसके बाद जो बाइडन ने अपना चश्मा लगाया, ग्लासेज निकाले और उसके बाद इस एक्टिविटीज़ को देखा, जिसके बाद इंटरनेशनल लेवल पर यहाँ पर जो बाइडन को लेकर काफ़ी टांगें इनकी खींची गई। और साथ ही दोस्तों यूएसए के जो लोग हैं वो इसे देखकर काफ़ी ज़्यादा स्तब्ध हैं, काफ़ी ज़्यादा दुखी हैं कि दुनिया की सबसे बड़ी इकोनॉमी के जो लीडर हैं, राष्ट्रपति हैं, वो कुछ इस तरह की हरकत कैसे कर सकते हैं। और दोस्तों यहाँ पर उनकी मेंटल हेल्थनेस पर भी इसके बाद सवाल उठाने लगे। और दोस्तों कुछ न्यूज़पेपर्स ने तो ये भी छापा यहाँ पर कि Biden embarrasses with 3 blunders in one day, जिनमें से एक ये मुख्य था। और दोस्तों ये टॉपिक इस बार सबसे ज़्यादा वायरल हुआ। दूसरी यहाँ पर जो बड़ी कहानी हुई वो ये हुई कि सऊदी क्राउन के जो प्रिंस थे उन्होंने G7 SUMMIT में जाने को मना कर दिया। यहाँ पर उन्होंने बहाना बनाया कि हज कमिटमेंट की वजह से वो यहाँ वहाँ पर नहीं जा रहे हैं। लेकिन दोस्तों इसके पीछे रियल रीजन था RUSSIA. RUSSIA ने दोस्तों क्या किया यहाँ पर, RUSSIA बेहद नाराज हो गया G7 SUMMIT के डिसीजंस को लेकर, क्योंकि दोस्तों G7 के इन कंट्रीज ने एक डिसीजन लिया था कि RUSSIA का जो एसेट्स रखा हुआ था 500 बिलियन डॉलर से भी ज़्यादा अमाउंट का इन वेस्टर्न कंट्रीज में, वो उन्होंने पूरा का पूरा बैन कर दिया। मतलब उन्होंने RUSSIA को देने से मना कर दिया और पूरे का पूरा जो है वो सीज कर लिया गया, जबकि ये पूरी की पूरी RUSSIA की संपत्ति थी। इसी तरह से दोस्तों वेस्टर्न कंट्रीज में ऑल ओवर द वर्ल्ड से बहुत सारे लोगों ने अपनी अपनी एसेट्स रखी हुई हैं। INDIA ने भी अपना बहुत सारा गोल्ड और दूसरी एसेट्स वहां पर रखी हुई हैं। लेकिन दोस्तों विश्वास एक बहुत बड़ा नाम होता है। ये एसेट्स वहां पर इसी विश्वास के साथ रखी गई थी कि चाहे विश्व युद्ध क्यों ना हो जाए, आंधी आ जाए, तूफान हो जाए, धरती इधर की आदर क्यों ना हो जाए, लेकिन उनकी जो संपत्ति वहां पर रखी हुई है वो पूरी की पूरी सेफ रहेगी। लेकिन दोस्तों यहाँ पर पश्चिमी कंट्रीज ने औकात दिखाकर ये दिखा दिया कि RUSSIA की जो संपत्ति यहाँ पर जब्त की गई। और दोस्तों एक और बड़ा डिसीजन यहाँ पर लिया गया G7 SUMMIT के दौरान कि वेस्टर्न कंट्रीज ने ये जो RUSSIA की 500 बिलियन डॉलर से ज़्यादा अमाउंट की संपत्ति सीज की थी, उनमें से 50 बिलियन डॉलर का उन्होंने यूक्रेन को जो है लोन दे दिया और यूक्रेन को बोला कि वो अपने कंट्रीज के डेवलपमेंट के लिए इस एसेट्स को यूज़ कर सकते हैं और साथ ही यूक्रेन को ये बहुत ही कम इंटरेस्ट रेट पर उन्होंने दिया। जिसके बाद दोस्तों रूस के राष्ट्रपति पुतिन ने यह बोला कि ये जो काम किया है G7 SUMMIT की कंट्रीज ने, वो सीधा सीधा एक चोरी है, यानी दूसरे की एसेट्स को चुरा कर उसका दुरुपयोग कर लेना। और दोस्तों ये पुतिन बिल्कुल यहाँ पर ठीक है, क्योंकि दोस्तों विश्वास के नाम पर ये सारी की सारी चीज़ें चल रही थी। इसके बाद आपने देखा होगा कि दुनिया के बहुत सारे कंट्रीज, वेस्टर्न कंट्रीज में उनका जो संपत्ति रखी हुई है वो धीरे धीरे अपने कंट्रीज में वापस लाने का सोच रहे हैं। और साथ ही दोस्तों यहाँ पर INDIA का भी आपने देखा ही था कि पास्ट में वो बहुत बड़ी मात्रा में गोल्ड वहाँ से लेकर आए थे और आने वाले समय में जो बाकी का गोल्ड वगैरह या बाकी की जो एसेट्स बची हुई हैं वो INDIA अपने कंट्रीज में लाने का यहाँ पर सोचने वाला है। तो दोस्तों इसके अलावा एक और चीज़ हुई। अब आप सोच रहे होंगे कि इससे ज़्यादा वर्ष क्या हो सकता है कि इतनी बड़ी बात हो गई यहाँ पर, लेकिन एक और ज़्यादा बात हुई। मैं आपको बता दूं कि इटली की लीडर और दोस्तों जो फ्रांस के राष्ट्रपति हैं उनमें भी यहाँ पर नोकझोंक देखने को मिली, क्योंकि दोस्तों फ्रांस के राष्ट्रपति ने इटली की जो अबॉर्शन से रिलेटेड पॉलिसी है उस पर वहां पर क्वेश्चन उठा दिए, जिसके बाद इटली के लीडर ने साफ-साफ शब्दों में ये बोला कि जो इमैनुअल हैं, जो फ्रांस के राष्ट्रपति हैं, वो सीधे-सीधे अपनी पॉलिटिकल पावर को चमकाने की कोशिश कर रहे हैं, ये दिखाकर फ्रांस के लोगों को कि वो बाहर जाकर भी हस्तक्षेप कर सकते हैं और अपनी पॉलिसीज़ को विश्व में मनवाने के लिए बाध्य हो सकते हैं। तो दोस्तों ये कड़े शब्दों में इंटरनेशनल लेवल पर कहीं ना कहीं इस चीज़ की चर्चा हो रही है कि इस तरह की चीज़ें G7 SUMMIT में हुई जो काफ़ी मैच्योर लेवल की चीज़ें नहीं मानी जाती और काफ़ी ज़्यादा ख़राब लेवल की चीज़ें मानी जाती हैं। इस तरह से इस बार का जो G7 SUMMIT हुआ उसे कहीं ना कहीं आप ये भी कह सकते हैं कि वो एक सक्सेसफुल जी SUMMIT नहीं था, बल्कि उसमें बहुत सारी ऐसी चीज़ें हुई जो इंटरनेशनल लेवल पर भड़का सकती हैं, ख़राब कर सकती हैं स्थिति को और RUSSIA एंड CHINA को और ज़्यादा क्लोज लेकर आ सकती हैं। और प्रधानमंत्री मोदी के वहाँ जाने से भारत और रूस के रिश्तों पर क्या कोई फ़र्क पड़ सकता है, इसके बारे में अभी साफ-साफ कहना बहुत ज़्यादा क्लियर नहीं है। लेकिन दोस्तों भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी G7 SUMMIT में आखिर गए क्यों, इसके पीछे एक बड़ा रीज़न ये भी है कि इंटरनेशनल लेवल पर अभी भी प्रधानमंत्री मोदी चाहते हैं कि भारत की एक छवि बने और दोस्तों विदेशी इन्वेस्टर्स भारत में आकर इन्वेस्टमेंट करें। इसीलिए आपने नोटिस किया होगा कि जैसे ही प्रधानमंत्री मोदी G7 SUMMIT में गए तो दोस्तों INDIA के जो बड़े लीडर्स थे वहां पर उनके ट्विटर हैंडल वगैरह पर एक चीज़ काफ़ी कॉमन देखने को मिल रही थी कि G7 SUMMIT के जितने भी कंट्रीज हैं उन सब की जो कंबाइंड जीडीपी की जो ग्रोथ है उससे भी ज़्यादा अकेले INDIA की जीडीपी की ग्रोथ अभी देखने को मिल रही है। इसका मतलब ये बिल्कुल नहीं है कि INDIA इन सारे कंट्रीज से ज़्यादा संपन्न हो गया, क्योंकि दोस्तों वो ऑलरेडी सारे के सारे डेवलप्ड कंट्रीज हैं। लेकिन दोस्तों अगर ग्रोथ रेट के बारे में बात करें तो INDIA का ग्रोथ रेट इन सारे कंट्रीज के ग्रोथ रेट से ज़्यादा है। दोस्तों ऐसा दिखाने पर इंटरनेशनल लेवल पर INDIA में इन्वेस्टमेंट आ सकता है, जिसका INDIA को एक सीधा सीधा फायदा यहाँ पर मिल सकता है। क्या INDIA एंड RUSSIA के संबंधों का इस पर कोई असर पड़ेगा, ऐसा कहना थोड़ा सा यहाँ पर मुश्किल होगा, क्योंकि दोस्तों RUSSIA भी ये जानता है कि भारत अपने हितों के लिए वहाँ गया था, जबकि रूस को उस चीज़ से कोई खास नुकसान देखने को नहीं मिला है। Thank you दोस्तों, ऑल the very best. आपकी क्या राय है इस बारे में कि प्रधानमंत्री मोदी को जाना चाहिए था G7 SUMMIT में या नहीं? इस वीडियो के कमेंट्स में आप अपनी राय जरूर बताएं, क्योंकि दोस्तों ये topic all over the INDIA में काफ़ी ज़्यादा वायरल हो रहा है और लोग इस बारे में यहाँ पर जानना चाहते हैं। साथ ही दोस्तों अगर 10 से 20 मिनट डेली बेसिस पर काम करके बिना किसी इन्वेस्टमेंट के आप डेली बेसिस की 1000 से 10,000 रुपए की अर्निंग करना चाहते हैं तो इस वीडियो डिस्क्रिप्शन में जो सबसे पहला लिंक है उस पर क्लिक करके साइन अप करके KYC जरूर कंप्लीट कर लें। Thank.